आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों angel of death, मौत का फरिश्ता, एक ऐसे इंसान जो राक्षस था जिसने बहुत सारे खराब काम किए और उसके बावजूद ये बच के निकल गया। डॉक्टर josef mengele, आपने शायद इनके बारे में सुना होगा। nazi एक्सपेरिमेंट जो होते थे, जो लैब में एक्सपेरिमेंट्स किए जाते थे, इंसानों पे जो एक्सपेरिमेंट किए जाते थे, उनको कंडक्ट करता था। auschwitz का चीफ फिजिशियन था ये। बच्चे इसके फेवरेट थे, है ना। जो यहूदी बच्चे होते थे उन पे तो ये खूब सारे एक्सपेरिमेंट करता था। बाकायदा इसने लोगों को दिखाने के लिए स्कूल्स खोले हुए थे, किंडरगार्टन्स खोले हुए थे, बच्चों से खूब प्यार करता था, लेकिन रात में उन पे एक्सपेरिमेंट करता था, उनके शरीर के साथ खेलता था ये। कभी पैर उखाड़ देता था, कभी दांत खींच लेता था, कभी आंखें नोच लेता था, कभी आंखों में इंजेक्शन लगाता था, अजीब और गरीब। ठीक है, तो आज हम josef mengele की कहानी देखेंगे, इसकी हॉरिफिक स्टोरी जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिडर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर चेक की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने एक बहुत ही बेहतरीन किताब लिखी है दोस्तों, StudyIQ की वेबसाइट से आप प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे सारे कोर्सेज यहाँ पे कंसोलिडेटेड हैं और आपको बहुत सारे एक्साइटिंग कोर्सेज भी मिलेंगे। मेरे बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल हैं दोस्तों StudyIQ पे, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। मैंने अपनी बैटल सीरीज भी StudyIQ के ऐप में रिन्यू की है, ठीक है, यहाँ पे चालू की है, क्योंकि आप लोग बोलते रहते हैं कि सर बैटल सीरीज का क्या हुआ, तो यहाँ पे मैंने पूरी कंप्लीट की हुई है। साथ ही साथ अभी ये एंड्रॉइड पे अवेलेबल है, अभी 2 महीने बाद ये iOS पे अवेलेबल हो जाएगा। अब मैं ट्विटर पे भी आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों ये देख लीजिए, इस तरीके का कुछ दृश्य रहता था। आपने, मैं बहुत बार बोलता हूं, आपने शिंडलर लिस्ट देखी कि नहीं? अब तो कितनी बार, जब भी मैं वर्ल्ड वॉर 2 से रिलेटेड और ज्यूइश holocaust के बारे में जब भी मैं लेक्चर्स लेता हूं तो मैं हमेशा आपको बताता हूं, आप शिंडलर लिस्ट जरूर देखिएगा। Oscar winning movie Steven Spielberg की, आपको उसमें बाकायदा जैसा होता था वर्ल्ड वॉर 2 में उसमें ऐसा ही दिखाया गया है, ठीक है। ये कैटल कार्स हैं, देख सकते हैं, पूरी क्लोज्ड, खाली एक विंडो, और इन सबको इन कैटल कार्स में भरा जाता है। ये सब ज्यादातर ज्यूज हैं, इन सबको इन कैटल कार्स में भरा जाता था। उसके बाद इनको कॉन्सेंट्रेशन कैंप ले जाया जाता था, ठीक है। देखिए कॉन्सेंट्रेशन कैंप 1940 से बनाना शुरू कर दिया था। जैसे ही hitler ने पोलैंड पे कब्जा किया, कॉन्सेंट्रेशन कैंप बनाने शुरू कर दिए। आप ऑपरेशन राइनहार्ट का मेरा लेक्चर देखिएगा, आपको पता चलेगा। तो एक थे कॉन्सेंट्रेशन कैंप और दूसरे थे डेथ कैंप, ठीक है। कॉन्सेंट्रेशन कैंप में तो बहुत हार्ड लेबर कराया जाता था, डेथ कैंप्स में दोस्तों मार दिया जाता था, गैस चेंबर्स में यहां पे डाल के मार दिया जाता था, कॉन्सेंट्रेशन कैंप से लोगों को डेथ कैंप से ले जाया जाता था, ठीक है ना। बहुत ही ज्यादा खतरनाक कंडीशन थी, कॉन्सेंट्रेशन कैंप में भी मारा जाता था। इतना ज्यादा 24-24 घंटे काम कराया जाता था, खाना दिया नहीं जाता था, तो बहुत लोग तो ऐसे ही मर जाते थे। लेकिन ये कुछ नजारा होता था। जैसे ही एक बार ये जो कैटल कार्स हैं, इनमें जानवरों, ये बेसिकली जानवरों के लिए नाम ही है ना कैटल कार्स, लेकिन इसमें इंसानों को भरा जाता था। छोटा सा कंपार्टमेंट होता था, एक विंडो होती थी, बहुत गर्मी थी दोस्तों, ठीक है, बहुत गर्मी होती थी, और यहां पे लोगों को भर दिया जाता था। 100 की अगर डिब्बे में 100 लोग आ सकते हैं तो उसमें 200 लोगों को भरा जाता था, तो पूरा टाइटली पैक्ड रहता था, कोई कुछ खाने के लिए नहीं, कोई पानी नहीं, कोई टॉयलेट नहीं, बहुत बुरी हालत। और उसके बाद जैसे ही एक बार कॉन्सेंट्रेशन कैंप ये लोग पहुंचते थे, अलग कर दिया जाता था, परिवारों को अलग कर दिया जाता था, औरतों को बच्चों से अलग कर दिया जाता था, उनके आदमियों से अलग कर दिया जाता था, चाहे रो गिड़गिड़ाओ जो करना है करो, कुछ भी नहीं रहम बरतेंगे। तो ये करते थे नाजीज। hitler सुपीरियर रेस में मानता था, आर्यन सुपीरियर है सबसे ज्यादा, वही सबसे ऊपर, वही राज करेंगे। तो जो भी इम्प्योर ब्लड है, यहूदियों को वो इम्प्योर मानता था, सबसे इंफीरियर रेस है ये, ठीक है, इनको तो पूरी तरीके से खत्म कर दो। और hitler को जो फॉलो करते थे वो भी यही मानते थे। josef mengele hitler को ब्लाइंडली फॉलो करता था। पहले उसने nazi पार्टी ज्वाइन की, फिर मिलिट्री और फिर चीफ फिजिशियन बना। बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था josef mengele. लेकिन बड़ी बात यह है कि ऐसे इंसानों को जब आप हद से ज्यादा पाप करते हैं तो जाहिर सी बात उसका हिसाब तो होता ही है, कर्म का तो लॉ हमेशा चलता है। जब वर्ल्ड वॉर 2 खत्म हुआ तो ट्रायल्स हुए, Nuremberg trials, doctor trials. Josef Mengele भाग गया था, इसका ट्रायल नहीं हुआ, ये दुख की बात है, है ना। josef mengele भाग गया था और पता है इसकी मौत कब हुई? इसकी 1979 में मौत हुई, वो भी नेचुरल कारणों से। लेकिन दोस्तों आप ये मत समझिए कि वर्ल्ड वॉर 2 में भाग गया तो सब कुछ बहुत बढ़िया हो गया। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इसकी जिंदगी श्रापित हो गई थी, है ना। इतने खराब इसने काम किए हैं तो फिर आप खुद ही सोचिए ना कि भगवान भी कैसे बख्श देगा इतनी आसानी से। तो हम देखते हैं क्या हुआ था। फिलहाल मेंगेले का जन्म 1911 में हुआ था, ठीक है, 1911 में हुआ था। पढ़ने में बहुत बढ़िया था ये। जब इसको स्कूल में भर्ती कराया गया था, स्कूल में बहुत बढ़िया था। स्कूल में इसने आर्ट, म्यूजिक, पोएट्री, स्कीइंग, ये सब में बहुत बढ़िया था, है ना। 1930 में सब कुछ अच्छा चल रहा था, टैलेंटेड था, पढ़ने में अच्छा था। अगर इसको कंस्ट्रक्टिव चीज में इसने लगाया होता तो बहुत अच्छा होता। इसके साथ जो डॉक्टर्स काम करते थे बड़ा इसकी तारीफ करते थे, ठीक है। लेकिन इसने अपने जो टैलेंट है उसको गलत काम में लगा दिया, ठीक है। 1935 में दोस्तों इसने एंथ्रोपोलॉजी में पीएचडी ली यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूनिख से, और 1937 आते आते इसने nazi पार्टी को ज्वाइन कर लिया, ठीक है, nazi पार्टी को। लेकिन दोस्तों जो इसने पीएचडी की थी, जिस सब्जेक्ट से पीएचडी की थी इसने, ये जेनेटिक स्टडी था, ट्विंस को स्टडी करता था ये। अब देखिए 1937 आते आते hitler ने जहर फैला दिया था, ठीक है। 1933 में hitler की पार्टी, nazi पार्टी जो है वो पावर में आती है, और 1935 में न्यूरेमबर्ग लॉज आए, ठीक है, जिसने पूरी तरीके से ज्यूज को अलग कर दिया और ज्यूज को बोला कि अब जो है आप नीली पट्टी बांध के घूमेंगे। बेसिकली ज्यूज, कोई भी इंसान दूर से ही पहचान जाए कि ये यहूदी है, और आप किसी भी जर्मन से शादी नहीं कर सकते, आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं कर सकते। न्यूरेमबर्ग लॉज पे मेरा पूरा सेपरेट वीडियो है। तो ये hitler ने लॉन्च कर दिया, hitler ने 1935 में इसको लागू कर दिया, ठीक है। एक और चीज हुई दोस्तों, यहां पे मेडिकली लोगों को कंडक्ट किया जाता था कि इसमें क्या कोई खून में मिलावट तो नहीं है, और इससे जन्म हुआ रोमानी जेनोसाइड का। रोमानी जो थे, रोमानी और ज्यूज, इन पे बहुत ज्यादा बर्बरता हुई है। रोमानी holocaust और ज्यूश holocaust, ज्यूज के साथ साथ रोमानी भी निपट गए थे। रोमानी कौन थे? ये भारतीय थे, रोमानी इंडियंस थे। आपको पता है जो राजस्थान, आज का जो राजस्थान है, यूपी है, यहां से सब माइग्रेट किए थे 500 एडी के आसपास, और ये यूरोप में जाके सेटल। अभी भी रोमानी जो है वो पूरे यूरोप अमेरिका में रहते हैं, 2 करोड़ लगभग उनकी पॉपुलेशन होगी। तो उनको भी hitler ने मारा कि ये प्योर रेस नहीं है, प्योर आर्यन रेस नहीं है, ठीक है। तो अब हम ये देखते हैं कि इसी दौरान पैरेलली क्या चल रहा है। hitler ने सबके मन में जहर भर दिया है 1937 आते आते, और मेंगेले के भी मन में जहर आ गया कि हमको भी ये ज्यूज को तो मारना ही मारना है। josef mengele भी ज्यूज को बहुत ही इंफीरियर रेस समझता था, और इसका यह मानना था कि इनको तो पूरी तरीके से खत्म कर देना चाहिए, इनकी प्रजाति ही खत्म कर दो, ये लोग पैरासाइट्स हैं। 1937 में josef mengele ने nazi पार्टी को ज्वाइन किया, ठीक है, और 1939 में एसएस का मेंबर हो गया, ठीक है। जो प्रोटेक्शन स्क्वाड्रन एसएस में सबके सब लुटेरे, गुंडे, क्रिमिनल्स भरे हुए थे, ठीक है, जिनका एक ही काम था, लोगों को मारो, ज्यूज को मारो, ढूंढो मारो। 1939 में, सितंबर 1939 आते आते इधर हम देखते हैं कि पोलैंड को इन्वेड कर दिया hitler ने। पोलैंड में बहुत सारे 50% से ज्यादा पोलैंड में ज्यूज रहते थे, उनकी शामत आ गई, पकड़ के उनको लेके आए। पोलैंड में बाकायदा कंसंट्रेशन कैंप बनना शुरू हुए, बहुत ही जल्द कंसंट्रेशन कैंप और डेथ कैंप्स बन गए। पोलैंड में ज्यादा डेथ कैंप्स थे, ठीक है, और कैंप बहुत बड़े होते थे, इनमें सब कैंप्स थे, और ज्यूज को मिटाना था तो एलिमिनेट कैसे करेंगे, खत्म कर दो, लेकिन लोगों को पता नहीं चलना चाहिए, ठीक है। तो अब मेंगेले का उसमें क्या काम, मेंगेले ने कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम क्या काफी वक्त के लिए उसने मिलिट्री भी ज्वाइन की थी। 1940 में, 1940 आते आते josef mengele ने मिलिट्री भी ज्वाइन कर ली, और काफी अच्छा किया इसने मिलिट्री में, ठीक है, काफी बढ़िया, लोगों को अच्छा खासा मारा, जिसकी वजह से इसको प्रमोशन मिलते रहे। 1943 आते आते इसको कैप्टन बना दिया गया था। लेकिन 1942 में, 1942, एक साल पहले दोस्तों, इसको चीफ फिजिशियन बना दिया गया था, ठीक है, कि तुम एक्सपेरिमेंट करो, लोगों पे एक्सपेरिमेंट करो। hitler को तो पूरी की पूरी छूट थी, ठीक। और ये जो auschwitz, जो बर्केनाउ है, जो बेसिकली एक तरीके से एक्सटर्मिनेशन कैंप था और सब कैंप था, वहां पे इसने अपने एक्सपेरिमेंट करने शुरू किए, ठीक है। 1942 में दोस्तों 1942 आते आते होता क्या था कि जो पूरा लॉट आता था, मतलब जो ज्यूज आते थे, ठीक है, जब इनको उतारा जाता था कैटल कार से, तो इसमें जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती थी, ठीक है, जो गर्भवती महिलाएं होती थी, जो छोटे बच्चे होते थे, जो ट्विंस होते थे, ट्विंस में josef mengele को बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता था क्योंकि ट्विंस पे एक्सपेरिमेंट करता था। जो छोटे छोटे बच्चे होते थे, 8-9 साल के बच्चे, ठीक है, जो बौने होते थे, जो ड्वार्फ्स होते थे, जो बूढ़े होते थे, उन सबको पहले ही अलग कर दिया जाता था। जो डिसेबल्ड होते थे, कमजोर को पहले ही अलग कर दिया जाता था क्योंकि ये लोग ऑलरेडी बोझ थे, है ना, और ये कॉन्सेंट्रेशन कैंप में जाएंगे, वहां पे भी आपको काम करना है तो ये भी बोझ होंगे, तो इनको पहले ही मार दो। लेकिन जो डॉक्टर्स थे सबको नहीं मारते थे, इसमें कुछ लोगों को वो रख लेते थे ताकि उनपे ह्यूमन एक्सपेरिमेंट किया जा सके। तो अब nazi ह्यूमन एक्सपेरिमेंट पे मेरा पूरा का पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो ये चीज है। अब हम ये देखते हैं कि josef mengele जो है वो चीफ मेडिकल ऑफिसर हो गया, ठीक है, auschwitz में, और फिर चीफ फिजिशियन बन गया रोमानियों का। रोमानी, जैसा कि मैंने बताया ना कि रोमानी जो थे वो भारतीय थे और बर्केनाउ में रहते थे। बर्केनाउ जो था वो सब कैंप था जो auschwitz में ही, auschwitz में 40 सब कैंप्स थे, मतलब auschwitz एक बहुत बड़ा कैंप था, बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स था, उसमें छोटे छोटे कैंप्स लोकेटेड थे, ठीक है। तो वहां पे एक कैंप में, एक सब कैंप में बर्केनाउ था और वहां पे रहते थे रोमानी। और जब मेंगेले को पूरी ताकत मिली, उसने ह्यूमन एक्सपेरिमेंट करने शुरू कर दिए। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते थे, ठीक है। यहां पे जो बीमारियां होती थी, मलेरिया, टाइफॉइड, पहले लोगों में उस वायरस को डाला जाता था और उसके बाद उसको ट्रीट किया जाता था, तो लोग तड़प तड़प के मर जाते थे। Under water experiment, salt experiment, salt water experiment, बहुत सारे nazi के कैसे ह्यूमन एक्सपेरिमेंट होते थे, इस पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है। अब हम बात करते हैं बच्चों की। बच्चों से josef mengele बहुत प्यार करता था। बच्चे इसको अंकल मेंगेले, अंकल मेंगेले कह के बुलाते थे। बच्चों के लिए बाकायदा इसने किंडरगार्टन बनवा दिए, बाकायदा इसने प्री स्कूल बनवा दिया। दोपहर में ये बच्चों के लिए चॉकलेट्स लेके जाता था, बच्चों के साथ खेलता था, बड़ा अच्छा लगता था इसको, बच्चों के साथ खेलने में बहुत मजा आता था। लेकिन ये सब दिखावा था, ये बाहर से ये दिखावा कर रहा था, अंदर से एक राक्षस था। इसको बच्चे बिल्कुल पसंद नहीं थे, ठीक है, वो घृणा का पात्र थे इसके लिए। josef mengele जो है ज्यूइश चिल्ड्रंस को शैतान के रूप में देखता था कि इनको खत्म कर दो, पूरी तरीके से खत्म कर दो, इन ज्यूज को मिटा दो।
ये सब पैरासाइट्स हैं। तो कैसे मिटाएंगे? एक्सपेरिमेंट करो। एक तो होता है आसानी से मौत दे दो, दूसरा होता है तड़पा तड़पा के मारो। आसानी से मौत फिर भी ठीक, एक बार में आपको मुक्ति मिल गई। जब तड़पता है इंसान तो मौत की भीख मांगता है, लेकिन मौत नहीं आती है। अब छोटे छोटे 10-10, 12-12 साल, 5-5 साल के बच्चों पे एक्सपेरिमेंट करने लगा, ठीक है। एक्सपेरिमेंट करता था, स्पेशली जो रोमानी चिल्ड्रंस होते थे, जो हमारे भाई बहन, ठीक है, जो भारतीय थे, हमारा जीन, तो बाकायदा उन पे एक्सपेरिमेंट करता था, ठीक है। अब एक्सपेरिमेंट में क्या होता था, अजीब और गरीब। 1986 में लिफ्टन ने किताब लिखी थी, मेंगेले को बताया था कि ये पागल था, सैडिस्टिक था, ठीक है, और इसके अंदर कोई एम्पैथी ही नहीं थी। Lack of empathy, empathy is the biggest weapon that you can ever have, super power, sorry मैंने वेपन बोल दिया, I am really sorry. Empathy is the biggest super power, याद रखिएगा। अगर आप काइंड हैं, आप दूसरे के दुख को समझ सकते हैं, तो आप समझ लीजिए सुपर हीरो हैं, वो बहुत बड़ी सुपर पावर होती है। लेकिन अगर आप में एम्पैथी नहीं है तो आप खतरनाक हो सकते हैं, बहुत ज्यादा खतरनाक हो सकते हैं। इससे गुस्से का जन्म होता है। तो इसके पास कोई भी एम्पैथी थी ही नहीं। बच्चों को लेके आता था, कभी बच्चों के पैर उखाड़ रहा है, और इस समय बच्चे जिंदा होते थे। जब ये पूरा एक्सपेरिमेंट करता था, विदाउट एनेस्थीसिया होता था, याद रखिएगा, इसमें एनेस्थीसिया नहीं दिया जाता था। आप ये मत समझिए कि बेहोश करके एक्सपेरिमेंट, नहीं, सब के सब जिंदा रहते थे, जिंदा एक्सपेरिमेंट होते थे दोस्तों। तो कभी हाथों को उखाड़ रहा है ये, कभी पैर को उखाड़ रहा है ये, कभी दांत को एक्सट्रैक्ट कर रहा है, कभी उनमें उनके आंखों में इंजेक्शन लगा रहा है, ठीक है। ये आईज का कलर्स क्यों डिफरेंट होता है, और क्या हम ट्विंस को सेम कर सकते हैं पूरी तरीके से, क्या हम इनमें इनको प्योर ब्लडेड कर सकते हैं, इनको आर्यंस बना सकते हैं? ये सब josef mengele करता था, इनके शरीर से छेड़छाड़ करता था। बच्चे चिल्लाते थे, बच्चे चिल्लाते थे। पहले क्या करता था, जो मदर्स होती थी, जो ट्विंस होते थे, ठीक है, उनको बिल्कुल अलग कर देता था। अब जो मदर्स थी वो बहुत ज्यादा रोती थी, है ना, कि आप ऐसे कैसे कर सकते हो, और वो उनको वहीं मार दिया जाता था। बहुत ज्यादा अगर कोई रोता था तो वहीं खत्म कर देते थे, ठीक है। और उसके बाद बच्चों को लैब में ले आता था और उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करता था, ठीक है, और सब के सब जिंदा रहते थे। पूरा जीन से छेड़छाड़ करता था, जेनेटिक स्टडी, ताकि जर्मनी जो है वो जीत सके। और इसको मजा भी आता था ये सारी चीजें करने में, इसको फिर एक टाइम पे मजा भी आने लगा था कि लेके आओ। एक बार तो josef mengele ने एक रात में 14 बच्चों को मार दिया था, जो ट्विंस थे, 14 ट्विंस को मार दिया था, समझ रहे हैं, इतना ज्यादा क्लोरोफॉर्म दे दिया था, और इसको कोई पछतावा नहीं होता था, कुछ भी नहीं होता था। उसके बाद बहुत सारे इसके विक्टिम्स, ये अपने विक्टिम्स को गैस चैम्बर्स में भेज देता था, वहां पे मार दिया जाता था। और उसके बाद जब ये लोग मर जाते थे, ठीक है, जब इन सबको मार दिया जाता था, तो कई ज्यूस अमीर होते थे, वो सोने के दांत लगाते थे, तो जो भी वैल्यूएबल होता था वो ज्यूस से छीन लिया जाता था। और उसके बाद उनके जो पार्ट्स होते थे, इंपॉर्टेंट बॉडी पार्ट, जैसे किडनी, लंग्स, ठीक है, जो भी फायदेमंद हो जर्मन्स के लिए, वो सब निकाल लेते थे। और बाकायदा उनके पूरे मांस को हटा के जो स्केलेटन होता था, जो कंकाल होता था, उस तक को स्टडी के लिए भेज देते थे। तो ऐसे तो खतरनाक थे ये लोग, ठीक है, इतने ज्यादा जालिम थे। और josef mengele सबसे आगे, ठीक है। तो ये सब इसने 1945 तक किया, ये 1945 तक लगातार चलता रहा। प्रेग्नेंट वुमेन्स के साथ भी इसने एक्सपेरिमेंट किया। बताइए, एक तो जब औरत गर्भवती होती है तो वैसे वो वल्नरेबल होती है, बहुत मुश्किल होती है, तो उस समय में ये उनको लेके आता था। बहुत बुरी कंडीशन, प्रेग्नेंट वुमेन जो है, गर्भवती महिलाएं जो है, कैटल कार्स में आती गर्मी में, वैसे ही खाना नहीं मिल रहा है, आधी तो वैसे ही मर जाती थी, जो बच जाती थी उनको उन पे एक्सपेरिमेंट किया जाता था। अब एक्सपेरिमेंट मैं बताऊंगा नहीं दोस्तों, थोड़ा सा सही नहीं रहेगा, आप देखिएगा पढ़िएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक्सपेरिमेंट करता था कि ये लोग बहुत चिल्लाती थी, पागल हो जाती थी। जो कुछ कुछ वुमेन्स इसमें टेस्टिमनी दी है उन्होंने बताया, मतलब ये जो एक्सपेरिमेंट किए ये हमारे साथ ता उम्र रहे, हम कभी इस चीज से उबर ही नहीं पाए, मेंटल ट्रॉमा इतना ज्यादा था। लेकिन वही चीज है कि कब तक करोगे ये। 1945 में फिर जब जर्मनी हारा, अप्रैल 1945 में जब hitler ने आत्महत्या की, इधर सोवियत की रेड आर्मी ने इन्वेड कर दिया जर्मनी को। और इसको पता था कि 1945 में, मतलब जब वर्ल्ड वॉर 2 खत्म हो गया है तो अब जाहिर सी बात है कि ट्रायल चलाए जाएंगे और मुझे मौत की सजा मिलेगी, ये तो पक्की बात है। कायर था ये, इसने भेस बदला और निकल गया, ठीक है। ऑफिसर का भेस बदल के ये किसी तरीके से बचने में कामयाब हो गया, ठीक है। लेकिन अमेरिका ने इसको तुरंत पकड़ लिया 1945 में, लेकिन सबूत नहीं मिले क्योंकि पेपर्स जो थे वो सब कुछ जला दिए थे। एसएस जो था, ठीक है, जो इधर hitler की जो अपनी खुद की पुलिस थी, जो ट्रूपर्स थे, उन्होंने सारे सबूत को जला दिए थे ताकि जब हम पकड़े जाएं तो हमारे ऊपर मुकदमा ना चलाया जा सके। तो मेंगेले के भी सबूत को जला दिए थे, सब कुछ जला दिया था। लेकिन मेंगेले जो है वो बचने में कामयाब हो गया था और बच के जाएगा कहां, इधर उधर भागा, लेकिन अल्टीमेटली 1949 में ये साउथ अमेरिका चला गया, साउथ अमेरिका चला गया। अब इसकी शादी भी हो गई थी उस समय, इसकी बीवी ने इसका साथ देने से सरासर इनकार कर दिया कि मैं नहीं साथ दूंगी। अब ये बच गया, जो डॉक्टर्स ट्रायल हुए थे उसमें ये बच गया, लेकिन आप ये मत समझिए कि इसका जीवन बहुत बढ़िया गुजरा। 1945 से लेके 1979 तक, ठीक है, मैंने बताया ना कि अगर इसको मौत दे देते तो मुक्ति मिल जाती, लेकिन इसको मौत नहीं मिली। इसको जो इसका आगे का जीवन था वो बहुत ही खराब था। हालांकि हाँ, बहुत लोग ये आर्ग्यू कर सकते हैं कि josef mengele अमीर हो गया था, बिल्कुल साउथ अमेरिका में जाके वो काफी अमीर हो गया था, उसने बाकायदा फर्म्स खरीद ली थी, बाकायदा बिजनेस स्टार्ट कर दिया था। लेकिन दोस्तों इसकी ढूंढैया चालू थी, ये एक जगह रहता नहीं था, इधर उधर भागता रहता था। मोसाद इसके पीछे पड़ी थी। अब आपको पता ही है कि इधर 1949 में इसराइल बन गया। अब आप ज्यूज ने बहुत कुछ झेला, ठीक है, यहूदियों ने बहुत कुछ झेला, उनको 2000 सालों से मारा जा रहा है, छोटे छोटे बच्चों का यहां पे कत्ल कर दिया दोस्तों। 1945 आते आते यहां पे कितने लोगों को, करोड़ों ज्यूज को मार दिया गया। वो तो बदला लेंगे ही लेंगे। मोसाद एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, प्रोबेबली अगर हम इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो मोसाद सबसे ऊपर, म्यूनिच ओलंपिक्स में जब पैलेस्टीनियों ने जब इनके जो ओलंपिक प्लेयर्स थे उनको मारा था, ऑपरेशन रैथ ऑफ गॉड पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर आप देखिएगा। तो मोसाद ने 20 साल तक ढूंढ के उनको मारा था, 20 साल तक ढूंढते रहते जब तक एक एक आतंकी को मार नहीं दिया था। तो मोसाद के हाथ में केस आया, मोसाद के चीफ ने तो बोला कि josef mengele को पकड़ के लेके आएंगे, छोड़ेंगे नहीं उसे, ठीक है। तो ये मोसाद को काम दिया गया, लेकिन अल्टीमेटली ऐसा हो नहीं पाया। एक बार बहुत क्लोज आ गए थे, अर्जेंटीना में रहता था, पहले अर्जेंटीना में था, फिर पैराग्वे गया, उसको लगा कि अर्जेंटीना में शायद अमेरिका का प्रेशर हो और मुझे एक्स्ट्राडाइट कर दिया जाए। लेकिन अर्जेंटीना एक बार क्या हुआ था कि इसको मतलब इसके जो सबूत हैं, ठीक है, पता था जोसेफ जो मेंगेले है ये अर्जेंटीना में रहता है, तो अमेरिका ने बाकायदा सबूत दिए, इसराइल ने भी। तो अब यहां पे इसको वापस लाने की मांग की गई कि हमको इसको सौंपो, लेकिन अर्जेंटीना की सरकार ने मना कर दिया कि हम एक्स्ट्राडाइट नहीं कर सकते, ठीक है। और फिर डर के मारे पैराग्वे भाग गया, यहां तक कि इसके ऊपर इनाम तक घोषित कर दिया था कि इसको पकड़ के लेके आओ, इनाम मिलेगा। तो जब ऐसी जिंदगी होगी आप खुद ही समझिए कि फिर क्या होगा, कुछ नहीं होगा। ये भागता ही रहा, कभी इधर कभी उधर, मुश्किल थी इसके लिए। लेकिन हाँ, अमीर हुआ ये बिल्कुल, इसने बाकायदा वहां पे फार्मास्यूटिकल कंपनी, बाकायदा बिजनेस खोले। इतना इसने सब कुछ करने के बाद वहां पे बिजनेस खोले, ठीक है। 1962 आते आते दोस्तों मोसाद के चीफ ने मेंगेले की जो हंट थी उसको कॉल ऑफ कर दिया, ठीक है, क्योंकि फिर इजराइल जो है इधर बहुत ज्यादा टेंशन हो गई थी, इधर इजिप्ट था और इधर पैलेस्टीन था और फिर इधर सीरिया था, तो वहां पे फिर ये जो अरब कंट्रीज हैं, ठीक है, इससे इजराइल उलझ गया और इस मेंगेले के हंट को इसने कॉल ऑफ कर दिया। तो मोसाद ने बोला छोड़ो मेंगेले को, अपनी मौत मर जाएगा। तो ये चीज हुई। 1969 में यह बात आई कि मेंगेले ने एक और बहुत बड़ा फार्म हाउस परचेस किया है, लेकिन फिर यहां पे भी प्रॉब्लम्स हो गई। और 1979 में दोस्तों हम देखते हैं कि मेंगेले का देहांत हुआ, नेचुरल डेथ हुई इसकी, ठीक है, नेचुरल डेथ। तो ये कहानी थी मेंगेले की, angel of death, मौत का फरिश्ता जिसको बोला जाता था। I hope आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.